जेब सिर्वाल ने एक विवादत बयान दिया है जो बाइडन के आने से इस्लामोफोबिया में भी कमी आएगी तो ये विवादत बयान दिया है कॉंग्रस के युवा नेता है जम्मू कश्मीर के जिनका नाम है जहाँ जेब सिर्वाल और जहाँ जेब सिर्वाल बाइडन की मदद से 370 को फिर से लागू करवाना चाते हैं जम्मू कश्मीर में उनका कहना है कि अब बाइडन चुंकि अब आरिका के राश्रुपती हो चुके हैं तो भारत सरकार पर वो दबाओ बनाएंगे 370 को लेकर जम्मू कश्मीर में सकारात्मक राजनीती की बात कर रहे हैं जो बाइडन के आने से इस्लामोफोबिया में कमी आएगी तो ये बयान है जहाँ जेब सिर्वाल का जम्मू कश्मीर के कॉंगरस नेता आप देखिए फिर्षाण वेत्स स्टेज जहाँ इंदेश स्टेजाएग इंदेवी निटिश्या डिम्मू करेंटेश इंदनु इंदेगी। चोब्साइंट यहाँ गूंसर फासम थासम पजैट एंप्ट एंड के एंडिक्स फिर दो फ्या सोम लूब्रेश को उप्टी इस ने कोश्र यहाँ दिस फजह इंद एंट एंड एंग समट पोरिया एंड वे सम्लेव लूब्रेश कुम रूब्राव तर ने कन दाए I believe in this thing that Joe Biden as they have said earlier also their statements pre-elections we have seen that they will definitely create pressure on government of India that the decision that was taken on 4th August 2019 in an undemocratic manner in an undemocratic manner the decision was taken that is revocation of article 317 35a I believe I believe in this thing that that decision will be taken off taken back by the central government and this this will have an impact on Islamophobia also to put a baya na apne suna yee Jammu Kashmir mein Congress ke neta hai jaan zeb sirwal joh pahle to badhahi deethe hain Biden ko ar uske baad aapne suna kislamophobia ko lekar kare raha heo kare keek umeed bandhi hai ki anu chhe 370 ko lekar bharat sarkar pao biden dabao banayenge yee ajibo go reib aur yee be sir pair ka biyan jahazib sirwal ka ki biden ki jit ko wo jammu kashmir se joj raha hai aur kare raha ki biden ab jit gaya hai to wo sarkar pao pressure banayenge bharat sarkar pao aur 370 anu chay 370 ko lekar umiid unkei man robi hai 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 कि इसमें जो बाइडन से किसी तरह की हिल्प लेने के लिए या किसी तरह की इंटर्वेंशन करने के लिए जो है मैंने नहीं कहा था दूसरी बात जो मैंने इंपॉर्टेंट बात सही थी वो यह थी कि जो बाइडन ने अपने इसमें इलेक्शन मैनिफेस्टों में या उस पत करेगा कॉंग्रेस पार्टी का हमेशा से ये मानना है कि कश्मीर भारत का टू टंग है कश्मीर हमारा इंटरनल मेटर है इसमें किसी भी एक्टनल फोस्ट की इंटर्फेररेंस जो है कभी कभी बहा रहें जाज़े आप कहरें कि भारत सरकार पर दबाओ बनाएंगे नहीं मैंने नहीं कहा कि बारतकार पर दबाव बनाएंगे यह जो बाइडन का अपने पत्र में लिखा हुआ आप पड़ लीजिए तो उमीद कॉंग्रेस की क्यों जग गई है फिर इस बात से अगर यह जो बाइडन के रहे तो आप लोगों के इतनी उमीदें कैसे जुड़ कॉंग्रेस की उमीद नहीं जागी है और कॉंग्रेस को जो बाइडन से इस तरह का कोई वो नहीं है कि वो कोई इंटर्फियर करें हमारे इंटरनल मेटर्स में हमने पहले भी कहा कि हम बारत के साथ कोई कॉंप्रोमाइज नहीं करेंगे नैशनलिजम का ठेका जो है वो केव लोगों को उम्मीद जग गई है कि अब भारत सरकार पर दबाव बनाएंगे जम्मू कश्मीर में अनुछे 370 को लेकर अब अगर ये बयान कह रहे हैं तो ऐसे खाली-पीली हवा में तो नहीं कह रहे होंगे तो क्या आपकी राहूल गांदी से या प्रियंका गांदी से सुनि मतलब इससे मतलब बताहिए कि आप लोग किसी चीज को इसी को इन्टरनेस्टाली तयुकत मांतों है जी नियूस पर बाप बताईए आपको सुन रहे हैं सारे लोग आपको सुन रहे हैं कि स्टाइन क्या है फिर आप लोगों का हम कश्मीर इशु जो है वो कश्मीर इंटर्नल मेटर है इंडिया का कश्मीर बाहरत का टूट अंग है इस चीज़ के सारथ कोई भी कॉंप्रॉमाइज नहीं किया जाएगा बठा हमारा स्टैंड जम्मू कश्मीर की फिकर आप कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन आप आप खुद इस बात का जिक्र कर रहे हैं आप उसे पूरा बयान एक बाट सुनिये जिसमें आप खुद इस बात को अलाओ कर रहे हैं कि बाइडेन भारत के मामले में हस्तक शेप करें मतला तो यह वाइडेन कह रहे हैं नहीं आप उसे कोड कर रहे हैं आप उसे कोड कर रहे है या तो आप कही आप नहीं करते हैं आप उनके इस बात से इत्फाक नहीं करते हैं आप यह बात कह रहा हूँ कि एस पर इस जेंड की इशू का मिसला है हम क्लियर करें कि हमें रोटकी देखिया बात आप गुमाईए मत मुझे बताएं आप चाहते हैं बाइडन-भारत के अंदरूनी मामलों में खुदा अंदरूनी मामला कह रहे हैं वह वह तक सब कर रहे हैं क्लों हो वेको किसी की जुरूरत नई है डेश में फिकी जुरूरत नहीं है को आप इसका मतलब तो आपने बढ़ाई के साथ उसके आगे जो बयान वह आप से घलती होगाई आप यहान ना बैके गलत बैयान का मतलब नहीं है दो अपने सुनां आपने दर्शिक को को और उसके बाद आप ओन लाइन पर आप कहें दी जा घर आपका यह नहीं था कि किसी हो सकता है तो तो उसमें आपको बाइडन का इंटरफेरेंस चाहिए इसमें आप चाहते हैं बाइडन अस्तक्षिप करें हमारे अंदरूनी मामलों बाइडन के इंटरफेरेंस नहीं वी आर बिलीवर्स ऑफ सुप्रीम ऑन इस्टूशिशन आप मुझे लगता आप कहे कर भूल गए हैं बाइडन के लाम इस सर्दा आप व्यू यून यही श्तर परी इंटरू अ किसमानी कि यू यूल टियू यूल यू यू टियू इस विक्तंव एंडल the one thing is for sure one thing is for sure that the concept of Islamophobia that has been coming around from all these years will come down will definitely come down and will and will definitely have positive impact on politics of Jammu and Kashmir I believe in this thing that Joe Biden as they have said earlier also their statements pre-elections we have seen that they will definitely create pressure on government of India that the decision that was taken on 4th August 2019 in an undemocratic manner in an undemocratic manner the decision was taken that is revocation of article 317 35a I believe I believe in this thing that that decision will be taken off taken back by the central government and this this will have an impact on Islamophobia also so you will hear me again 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 I have heard you now you are the word you have used the pressure word and you said that you have a desire to take Joe Biden को लेकर गारत कर दूए जो बाइडन को कोट जरूर किया अप्ट उमीद मेरी भारत सरकार से है वह भारत के नागरिक है और उमीद आपको भारत सरकार से होनी चाहिए पिर जो बाइडन बीच में कहां से आ गए आपको क्यों लगता है कि जो बाइडन आ गए है तो अब यहाँ पर उसका असर राजनीती, जम्मू कश्मीर की राजनीती पर भी पड़ेगा बाइडन को कोट कर रहा हूं और उम्मीद अपनी सरकार से दोहाई लगा रहा हूं तो इसमें क्या गल्त है प्रधान मंत्री और भारत सरकार का आप जानते हैं स्टैंड साफ कह चुके हैं कि कश्मीर एक ऐसा मसला है जो भारत का अंधरूनी मसला है और दूसरे इसमें हस्तक् है और आपका अच्छा है कि अगर आप इस बात को मान लेते आप अभी जो बाते कह रहे हैं अपने बयान में जो आपने बाते की वो बिल्कुल दोनों अलग है विरोधा बाद सीधे-सीधे तो कह दीजिए आप असा नहीं कहना चाहता था वह आप उस बात को कुबोल नहीं करेंगे शुक्रे आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस बातचीत के लिए तो जाजेब सिल्वार को आप सुन रहे थे जिस तरीके से उन्होंने इस बात का जिक्र किया वही अपने वो बयान में भी कह रहे थे कि उम्मीदें उनको जो बाइडन से जुड़ी है कि जम का जिल्ड़ने के लिए ठेसा बात के लिए शुड़ी है कि लिए अपने तो ऑभा है कि लिए खाल्यान प्लाबस से तरी दिए विए खाल्या